नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के तैंतालीस हजार पारा शिक्षक कल देंगे आकलन परीक्षा। राज्य के पारा शिक्षकों की पहली आकलन परीक्षा 30 जुलाई को होगी। इसकी तैयारी Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने पूरी कर ली है। राज्य में सभी जिलों में इक्यासी परीक्षा केंद्र अंगीभूत और बीएड कॉलेज में बनाए गए हैं। इसमें लगभग तैंतालीस हजार परीक्षार्थी शामिल होंगे। परीक्षा में कक्षा एक से पाँच में लगभग छत्तीस हजार और छः से आठ में लगभग सात हजार शिक्षक शामिल होंगे। बता दें, सफल होने पर शिक्षकों का मानदेय दस प्रतिशत तक बढ़ेगा। जो शिक्षक परीक्षा में सफल नहीं होंगे उन्हें परीक्षा पास करने के लिए तीन और अवसर दिए जाएंगे। शिक्षकों के लिए कुल चार आकलन परीक्षा होगी। शिक्षक अगर परीक्षा में शामिल नहीं होते हैं तो उनका एक अवसर समाप्त माना जाएगा। वहीं परीक्षा में सफल नहीं होने पर भी शिक्षकों की सेवा बनी रहेगी, लेकिन उनके मानदेय में बढ़ोतरी नहीं होगी। पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा 150 अंकों की होगी। कक्षा एक से पाँच और छः से आठ के लिए अलग अलग परीक्षा होगी। छः से आठ में विज्ञान, सामाजिक विज्ञान व भाषा के लिए अलग अलग परीक्षा होगी। वहीं सामाजिक विज्ञान के लिए कुल सात विषयों की परीक्षा होगी। इनमें से किसी तीन विषय की परीक्षा देनी होगी। Jharkhand में बावन प्रतिशत कम बारिश, कृषि मंत्री ने दिए निर्देश। Jharkhand के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने राज्य के सभी जिला कृषि पदाधिकारियों की समीक्षा बैठक ली। बैठक में कृषि मंत्री ने जिला कृषि पदाधिकारियों ने अगले तीन दिनों के अंदर कृषि से जुड़ी योजनाओं के सभी वैकल्पिक प्लान की रूपरेखा विभाग को भेजने का निर्देश दिया। वहीं Jharkhand में इस साल सामान्य से बावन प्रतिशत कम बारिश हुई है, जो कृषि के लिहाज से काफ़ी निराशाजनक है। बादल पत्रलेख ने कहा है कि पंद्रह अगस्त तक प्लांटेशन का समय है, इसके बाद ही सुखाड़ की स्थिति को लेकर फाइनल रिपोर्ट आएगी। लेकिन वैसी विकट परिस्थिति के लिए हम सभी को विभागीय स्तर पर किसानों के हित में काम करने की जरूरत है। कृषि मंत्री ने कहा है कि हमारा लक्ष्य 28 लाख हेक्टेयर जमीन पर फसल लगाने का था, लेकिन मौसम की बेरुखी की वजह से अब तक 5.80 लाख हेक्टेयर जमीन पर ही फसल को खेतों में लगाया जा सका है। बेरमो में मुहर्रम पर हादसा, हाई टेंशन तार से चार लोगों की मौत। बोकारो के बेरमो अनुमंडल के पेटरवार थाना क्षेत्र अंतर्गत खेतकों में ताजिया जुलूस के क्रम में बड़ा हादसा हो गया। ताजिया उठाने के दौरान ग्यारह हजार वोल्ट के हाई टेंशन तार में सटने से चार लोगों की मौत हो गई। वहीं घटना में आठ लोग गंभीर रूप से झुलस गए। घायलों में एक की हालात अति गंभीर है। घटना के बाद मौके पर अफरा तफरी मच गई है। घटना के बाद सभी घायलों को आनन फानन में बोकारो थर्मल स्थित डीवीसी के अस्पताल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने प्राथमिक इलाज के बाद सभी को बोकारो रेफर कर दिया है। वहीं अस्पताल में एम्बुलेंस नहीं रहने की वजह से घायलों के स्वजन ने जमकर हंगामा किया, जिसके बाद सभी अपने अपने साधन से बोकारो बीजीएच पहुंचे।
सीएम ने मृतकों के आश्रितों को दो लाख और घायलों को एक लाख देने का किया ऐलान। बेरमो अनुमंडल के पेटरवार थाना क्षेत्र स्थित खेतको गांव में मुहर्रम जुलूस के दौरान हुए हादसे पर सीएम हेमंत सोरेन ने दुख जताया है। साथ ही सरकार ने मृतकों के आश्रितों को दो लाख और घायलों को एक लाख का मुआवजा देने का ऐलान किया। इसके अलावा आश्रितों को पारिवारिक लाभ और प्रधानमंत्री आवास भी दिया जाएगा। इसकी जानकारी बेरमो के विधायक कुमार जयमंगल सिंह ने दी है। घटना में हताहत हुए परिवारों को हर संभव मदद पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। पेटरवार थाना प्रभारी सहित बेरमो अनुमंडल के कई थानों के पुलिस पदाधिकारी दल बल के साथ गांव में कैंप किए हुए हैं। घटना के बाद पूरे गांव में मातम का माहौल है। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास फिर बने राष्ट्रीय उपाध्यक्ष। मिशन 2024 की तैयारी जुटी बीजेपी पार्टी और संगठन को मजबूत करने में जुटी है। पार्टी हर स्तर पर नेताओं को जिम्मेदारी देकर अपने कार्यक्रम को और धारदार बनाने में जुट गई। बता दें, भाजपा ने नई केंद्रीय टीम के नेताओं की सूची जारी कर दी है। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के नेतृत्व में हुई बैठक के बाद केंद्रीय टीम के नेताओं की नई सूची जारी की गई, जिसमें Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास, Ranchi की मेयर रही आशा लकड़ा को रखा गया है। वहीं Jharkhand बीजेपी के प्रदेश प्रभारी डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी भी इस सूची में शामिल हैं। बता दें, नेताओं की जारी की गई सूची में Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को एक बार फिर से भाजपा में राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का पद दिया गया। वहीं Ranchi के मेयर रही आशा लकड़ा को भी पार्टी ने राष्ट्रीय सचिव बनाया है। माकपा नेता सुभाष मुंडा के घर पहुंचे पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास दिवंगत माकपा नेता सुभाष मुंडा घर पहुंचे। इस दौरान उन्होंने परिवार के लोगों से मिलकर उन्हें ढांढस बढ़ाया। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने हत्याकांड की जांच सीबीआई से कराने की बात कही। उन्होंने कहा है कि राज्य में कानून व्यवस्था लजर हो गई है, अपराधियों के अंदर कानून का भय खत्म हो गया है। आए दिन ऐसे वारदातों की सूचना राज्य भर से मिलती रहती है। बीजेपी नेता रघुवर दास के साथ हटिया विधायक नवीन जायसवाल समेत कई लोग भी उनके साथ मौजूद रहे। देवघर के 45वें डीसी विशाल सागर ने लिया पदभार। शुक्रवार की शाम देवघर के 45वें डीसी के रूप में विशाल सागर ने निवर्तमान डीसी मंजूनाथ भयंत्री से पदभार ग्रहण किया। इस अवसर पर मंजूनाथ भयंत्री ने उन्हें बधाई और शुभकामनाएं दी है। नए डीसी विशाल सागर ने कहा है कि वर्तमान में राजकीय श्रावणी मेला 2023 का संचालन बेहतर तरीके से हो, यही मूल प्राथमिकता होगी। हमारा प्रयास होगा कि देवघर जिले की अंतर्राष्ट्रीय छवि को और भी बेहतर बनाए। उन्होंने कहा है कि समाज के अंतिम व्यक्ति तक जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ पहुंचे, इसके लिए काम करेंगे। वहीं मीडिया से बातचीत में नए डीसी ने कहा है कि अपने कार्यकाल में जिले को विकास के रास्ते पर ले जाने का हर संभव प्रयास करेंगे। इसके लिए सभी के सहयोग से अपेक्षा है।
सुभाष मुंडा हत्याकांड, 45 जमीन कारोबारियों को पुलिस ने उठाया। रांची पुलिस ने नेता सह जमीन कारोबारी सुभाष मुंडा हत्याकांड में शहर के अलग अलग थाना क्षेत्र से 45 जमीन कारोबारियों को उठाया है। नगड़ी, कांके और मांडर थाना में रखकर इनसे पूछताछ की जा रही है। इनमें ज़्यादातर जमीन कारोबारी ऐसे हैं जिनके विरुद्ध पहले से ही मामला दर्ज है। पुलिस ने हाल के दिनों में हाई कोर्ट के आदेश पर ऐसे जमीन कारोबारियों की सूची तैयार की थी जो आए दिन विवाद में रहता करते हैं। पुलिस ने सूची के आधार पर जमीन कारोबारियों को उठाया है। इनके अलावा पुलिस ने कुछ ऐसे दागी किस्म के युवकों को भी उठाया है जो हाल के दिनों में जेल से बाहर निकले हैं। नक्सलियों के शहीद सप्ताह ऐलान से रेलवे में सतर्कता। 28 जुलाई से 3 अगस्त तक नक्सलियों की ओर से शहीद सप्ताह मनाने की घोषणा करने के बाद दक्षिण पूर्व रेलवे जोन सतर्क हो गया है। वहीं मनोहरपुर में पोस्टरबाजी के बाद हावड़ा मुंबई मार्ग के छोटे बड़े स्टेशनों पर आरपीएफ की चौकसी बढ़ा दी गई है। इससे लंबी दूरी की ट्रेनों में सुरक्षा के तहत एस्कॉर्ट ड्यूटी जवानों को चौकन्ना रहने का आदेश दिया गया। दूसरी ओर मुख्यालय से सभी स्टेशनों पर एक्सीडेंट रिलीफ को तैयार रखने व लाइन की जांच और गश्त बढ़ाने का निर्देश दिया गया। आरपीएफ व जीआरपी को स्थानीय पुलिस से भी मदद लेने का सुझाव दिया गया है। दरअसल नक्सली पहले स्टेशनों पर घटनाओं को अंजाम देकर ट्रेन परिचालन बाधित कर चुके हैं। इससे रेलवे हर स्तर पर सतर्क है। Jharkhand के पाँच जिलों को नक्सल मुक्त घोषित करने की तैयारी। Jharkhand के पाँच जिले धनबाद, dumka, पूर्वी सिंहभूम, हजारीबाग और पलामू अब नक्सलवाद से पूरी तरह से मुक्त घोषित किए जाएंगे। इन जिलों को एसआरई की योजना से बाहर भी किया जा सकता है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधिकारियों की बैठक में उक्त जिलों को नक्सलवाद मुक्त घोषित करने की अनुशंसा करने का फैसला हुआ। वहीं गिरिडीह, गुमला, लातेहार, लोहरदगा व पश्चिमी सिंहभूम फिलहाल नक्सलवाद प्रभावित जिलों में शामिल रहेंगे और इन्हें एसआरई योजना में शामिल रखा जाएगा। इधर राज्य के छह जिले सरायकेला, खरसावां, चतरा, खूंटी, रांची, बोकारो और गढ़वा में नक्सलवाद लगभग समाप्ति की ओर है, इसलिए इन इलाकों में नक्सलियों के खिलाफ अभियान जारी रहेगा। देवघर मार्ट 2.0 हुआ शुभारंभ। देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने अपने कार्यकाल के अंतिम दिन देवघर मार्ट 2.0 का शुभारंभ किया। उन्होंने कहा है कि आत्मनिर्भर समाज की दिशा में कारीगरों की कौशलता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से जिला प्रशासन के द्वारा कारीगरों को एक ऑनलाइन बाजार उपलब्ध करा दिया गया है, जो देवघर मार्ट के नाम से प्रचलित है। बता दें कि देवघर मार्ट के माध्यम से ऐतिहासिक शिल्पकारों द्वारा बनाई जाने वाली कलाकृतियों के साथ परंपरागत लघु और कुटीर उद्योग जैसे पेड़ उद्योग, लोहारगिरी उद्योग, मिट्टी के बर्तन निर्माण, सिलाई कढ़ाई, बम्बू उद्योग, लाह चूड़ी व लहठी उद्योग द्वारा निर्मित सामान के साथ साथ स्थानीय लोगों, व्यवसायियों, स्वयं सहायता समूहों द्वारा निर्मित सामान के लिए बेहतर बाजार उपलब्ध होता है। देवघर मार्ट की सफलता को देखते हुए जिला प्रशासन ने और भी अधिक कारीगरों को इसका लाभ दिलाने का निर्णय लिया गया है।
बोकारो की आकांक्षा प्रियदर्शनी को मिला मयूरभंज छऊ नृत्य के लिए सांस्कृतिक मंत्रालय का जूनियर फेलोशिप अवार्ड। संस्कृति मंत्रालय ने छऊ नृत्य के लिए बोकारो की आकांक्षा प्रियदर्शनी का चयन वर्ष 2020-21 के जूनियर फेलोशिप अवार्ड के लिए किया है। संस्कृति के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वालों को यह फेलोशिप दी जाती है। यह दो वर्षों के लिए मिलती है, जिसे योजना के अनुसार छः माह का अतिरिक्त विस्तार भी दिया जाता है। गुरुवार को आकांक्षा ने बताया कि उनका सफर डीपीएस चार से शुरू हुआ था। नृत्य शिक्षण निर्मल्य शर्मा का मार्गदर्शन मिला। वहीं बारहवीं के बाद करियर के रूप में नृत्य के लिए दिल्ली आई। बता दें 2012 में संध्या नृत्य कंपनी में कलाकार बनने का मौका मिला। वहीं गुरु संतोष नायर के मार्गदर्शन में मयूरभंज छऊ नृत्य का प्रशिक्षण लिया और नाट्य रचना की। धन्यवाद।